हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि हलवाई लोग नमकीन कैसे बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले भैया ने मूंगफली के दानों को फ्राई किया है। तो आप देख पा रहे होंगे कि दानों को तेल में डाल के डीप फ्राई कर रहे हैं। फ्लेम को बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखा है ताकि जो दाने हैं वो अंदर तक अच्छे से सिकें और बाहर से जले भी नहीं। तो देखिए, इस तरह से लो मीडियम फ्लेम में दानों को हल्का सुनहरा कलर आने तक फ्राई करना है। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि अगर दाने हल्के भी ज़्यादा फ्राई हो गए तो इनमें कड़वाहट आ जाएगी। दाने अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो इन्हें इस तरह से एक बड़ी परात में निकाल लिया है। अब इसके बाद जब तक ये दाने ठंडे हो रहे हैं, इसके बाद अब ये जो मक्के की कचरी आती है उसे फ्राई करेंगे। तो उसी तेल में इन्होंने मक्के की कचरी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी, वो डाला है। और इसे आपको तेज़ आंच में फ्राई करना है। ध्यान रखें, तेज़ आंच में जैसे ही आप इसे डालेंगे ये तुरंत अच्छे से फूलेगी। तो इसको फ्राई करते टाइम आपको आंच को धीमा नहीं रखना है, नहीं तो जो कचरी होती है वो अच्छे से फूलती नहीं है। तो ये देखिए, यहाँ पर ये नमकीन थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में बन रही है, बट मैं आपको थोड़े थोड़े से स्टेप दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पर जितनी भी मक्का कचरी थी इन्होंने अच्छे से डीप फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से फूल गई है। अब इसे इस तरह से निकाल लेंगे और जिस परात में इन्होंने मूंगफली के दाने रखे थे उसी में मक्का कचरी को भी डाल दिया है। और मक्का कचरी को उसी परात में डाल करके मूंगफली के दानों के साथ अच्छे से मिक्स कर रहे हैं, क्योंकि जब ये दोनों चीज़ें अच्छे से ठंडी होंगी तभी इनमें असली क्रिस्पीनेस आएगा। मक्का कचरी फ्राई करते टाइम अगर टेम्परेचर आप सही रखेंगे तो वो अपनी साइज़ से फूल करके जस्ट डबल हो जाती है, इसलिए टेम्परेचर का विशेष ध्यान रखना है जब आप मक्का कचरी फ्राई कर रहे हों। अब यहाँ पर बेसन सेव की तैयारी हो रही है, तो एक बड़े परात में बेसन लिया है और इसमें उन्होंने नमक डाला है, थोड़ी सी हींग डाली है, साथ ही साथ काफ़ी सारा अजवाइन का पाउडर डाला है। अजवाइन का जो पाउडर होता है वो इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर और टेस्ट देता है। और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाला है। अब इसे हाथ से इस तरीके से मिक्स कर रहे हैं और पानी डाल करके इसका डो जैसा तैयार कर रहे हैं, क्योंकि ये लोग जो नमकीन बनाते हैं तो झारे से बनाते हैं, तो इसके डो को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रख रहे हैं। ये देखिए, आप खुद ही देखेंगे कि कितना डो को टाइट रखा है इन्होंने बेसन का। तो इस तरह से बस आपको मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा गूँथने की ज़रूरत नहीं है इसे।
तो ज़रूरत के हिसाब से इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल रहे हैं और अच्छे से मिक्स करते जा रहे हैं। नीचे परात में जो बेसन है वो चिपक जाता है, उसे भी अच्छे से छुटा लेना है। थोड़ा सा अजवाइन का पाउडर इन्होंने और डाला हुआ है। और अब इसके बाद ये इस तरह से सेव बना रहे हैं। तो झारे से ये हाथ से ऐसे सेव बना रहे हैं। सेव जो हैं इनके बहुत ज़्यादा मोटे नहीं हैं और ज़्यादा पतले भी नहीं हैं। इनके जो सेव रहते हैं वो बहुत ही खस्ता बनते हैं। अगर आप बेसन लगाते वक्त उसमें थोड़ा सा ऑयल डालते हैं तो सेव जो है वो खस्ता बनते हैं। तो ये देखिए इस तरह से झारे में ये डालने के बाद अब जब हल्के से फ्राई हो जाएंगे तो इन्हें कलछी से इस तरह से पलट देना है और इन्हें अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक फ्राई कर लेना है। ये लीजिए फ्रेंड्स, इनके सेव भी फ्राई हो गए हैं और इसी तरीके से ये सारे सेव बना के तैयार करेंगे। अगर आपके पास मशीन है तो आप मशीन से भी सेव बना सकते हैं, उससे थोड़ा सा और आसान हो जाएगा आपके लिए। अब ये सेव बनाने के बाद जिसमें मूंगफली के दाने और कचरी डाली थी उसी में रखा हुआ है। तो यहाँ पर भैया ने इसी तरीके से सारे बेसन के सेव बना के तैयार कर लिए हैं और उसी बड़े परात में डाला है। और जब हल्का ठंडा हो गया है तो ये हाथ से अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। तो देखिए बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स करना है। और अगर आपको लग रहा है कि आपकी जो सेव हैं वो थोड़े से बड़े हैं तो आप इन्हें हाथ से हल्का सा तोड़ भी सकते हैं, क्योंकि ये जो सेव है वो बहुत ही खस्ता बनती है अगर आप बेसन में थोड़ा सा तेल डाल के बनाते हैं तो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। यहाँ पर इस नमकीन में इन्होंने सिर्फ तीन चीज़ों का इस्तेमाल किया है। एक तो मूंगफली के दाने, मक्का कचरी और बेसन सेव। सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद इसमें एक पैकेट के जितना चाट मसाला पाउडर डाला है। जैसे कि मैंने बताया था ये काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में नमकीन बन रही है। घर में बनाते हैं तो आप अपने पसंद के हिसाब से मसाला कम ज़्यादा कर सकते हैं। लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं। बाकी के जो भी मसाले हैं, भैया बोल रहे हैं कि अगर आप सेव बनाते टाइम ही डाल देंगे तो नमकीन जो है वो ज़्यादा अच्छी बनती है। तो देखा ना फ्रेंड्स, इस नमकीन को बनाना कितना आसान है, कितने कम इंग्रेडिएंट्स में ये नमकीन बनके तैयार होती है। जब ये अच्छे से ठंडी हो जाए तो इसे किसी बड़े डिब्बे में भर करके स्टोर कीजिए और महीनों तक आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। लाइट कम होने के कारण वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सी कम अच्छी दे पाई हूँ, उसके लिए I am so sorry.